हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल UNIQUE MEDICINE पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे thrombophob ointment के बारे में, जिसके अंदर हिपेरिन सोडियम और बेंजाइल निकोटिनाइट होता है। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि thrombophob ointment के बेसिक यूजेस क्या होते हैं, क्या इसके फ़ायदे होते हैं और इस ऑइंटमेंट का कब कब doctor यूज़ कराते हैं। दोस्तों, वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को कंटिन्यू वॉच करिए ताकि आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी मिल सके। गाइस, thrombophob ointment का जो यूज़ है, बेसिकली जब किसी को कोई चोट लग जाती है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट होने की वजह से जो ब्लड के क्लॉट्स हैं वो मांस के अंदर बन जाते हैं, जिसमें ब्लड के क्लॉट्स जो है नीले पड़ जाते हैं या फिर रेडिश रेडिश हो जाते हैं। तो गाइज, इस तरह की जो समस्या होती है इनको ठीक करने के लिए thrombophob ointment एक बहुत अच्छा ऑइंटमेंट होता है और मोस्टली जो doctor हैं इसको यूज़ कराते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब किसी को कोई डंडे से मार देता है या फिर किसी को कोई एक्सीडेंट हो जाता है और उस समय हाथ में जो मांस का कलर है वो नीला हो जाता है या जो वेन्स होती हैं वो नीली हो जाती हैं, तो उनको ठीक करने का ये काम करता है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि Skin के नीचे ब्लड के clot जमा हो जाते हैं और धीरे-धीरे उनका जो कलर है वो नीला या लाल हो जाता है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम होती है उसके ट्रीटमेंट के लिए thrombophob ointment काफ़ी असरदार होता है। दोस्तों, इसके अलावा ये सूजन को ख़त्म करता है। जब किसी को कोई आघात लगता है और उस समय जो सूजन हो जाती है, inflammation हो जाता है, ब्लड जम जाता है तो उसको ठीक करता है। साथ ही जो चोट काली या नीली पड़ जाती है उसको ठीक करता है और गुम चोट वगैरह जो लगती है उसको ठीक करता है। तो दोस्तों, ये इस medicine के मेन फायदे हो जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, जब कभी भी किसी को इंजेक्शन लगाया जाता है और इंजेक्शन लगाने की वजह से इंजेक्शन वाली साइट पर swelling हो जाती है या फिर रेडनेस हो जाती है तो उसके ठीक करने के लिए भी doctor इसको यूज़ कराते हैं। और गाइज, इसका एक हिडन जो बेनिफिट्स होता है वो ये होता है कि कुछ doctor अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको नॉन ब्लीडिंग पाइल्स में भी यूज़ कराते हैं। तो गाइज, ये कुछ doctor ऐसा करते हैं, बट ऐसा नहीं है कि सभी doctor ये चीज़ फॉलो करते हैं। दोस्तों, इसके अलावा वेन्स में होने वाली swelling से रिलीफ करता है, पेन से रिलीफ करता है और बहुत तेज़ी से जो inflammation होता है उसको क्योर करता है। तो गाइज, ये इस thrombophob ointment के की बेनिफिट्स हो जाते हैं। इसके मेनली जो यूजेस हैं, बेनिफिट्स हैं वो हो जाते हैं और इस तरह से पेशेंट को काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, बात करें इस medicine के कुछ एक साइड इफ़ेक्ट की कि अगर कोई पेशेंट इसको अप्लाई करता है तो उनको क्या साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। तो गाइज, इस medicine को यूज़ करने के बाद कुछ पेशेंट में जो मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि खुजली लग सकती है स्किन पर, इरिटेशन हो सकता है, उनको बर्निंग जैसा फील होगा, उनको जलन जैसी लगेगी। तो ऐसा अगर कुछ होता है दोस्तों तो आप इस ऑइंटमेंट का यूज़ ना करें, अपने डॉक्टर को बताएं, उनसे सलाह करें और उनकी सलाह से ही फर्दर ट्रीटमेंट करें। दोस्तों बात करेंगे कि ये ऑइंटमेंट किसको यूज़ नहीं करना है। तो गाइज़ आपको ध्यान रखना है कि जो ऐसे बंदे होते हैं जिनकी स्किन इस ऑइंटमेंट से बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है या पास्ट में उनको कोई एलर्जी हुई है इस तरह के कंटेंट से, तो वो बिल्कुल भी इसका यूज़ ना करें, या उनके डॉक्टर उनको प्रिस्क्राइब करते हैं तो अपने डॉक्टर को पहले बता सकते हैं। तो गाइज़ ऐसा आपको ध्यान रखना है। गाइज़ अगर हम बात करें इसके ब्रांड नेम की तो आप यहाँ thrombophob के नाम से इसको देख रहे हैं और यहाँ इसके अलावा ये आपको और भी ब्रांड नेम से मार्केट में मिल जाता है। बट गाइज सभी का जो केमिकल फॉर्मूला होगा वो सभी का सेम रहेगा, यानी कि आप जब भी मार्केट से किसी भी ब्रांड का लेंगे तो उन सभी के अंदर में हिपेरिन सोडियम और बेंजाइल निकोटिनेट ही पाया जाएगा। तो गाइज जब भी आप लेते हैं तो आप ब्रांड नेम से ले सकते हैं, इसके अलावा आप इसके जेनरिक नेम से भी मेडिसिन को ले सकते हैं। ये ऑइंटमेंट जाइडस कंपनी के द्वारा बनाया है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। 20 ग्राम के पैक में गाइज ये आता है। यहाँ इसका कंपोजिशन देख सकते हैं, जो कि हर एक ग्राम के कंटेंट का कंपोजिशन रहता है, सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए है और यूज़ करने के बाद में आपको वापस कैप लगा के अच्छी तरह से रख देना है। मेडिसिन को बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। और गाइज अगर हम इसका एमआरपी सेक्शन देखें तो यहाँ आप देख सकते हैं लगभग सौ रुपये में आपको ये मेडिसिन यानी कि ये ऑइंटमेंट मिल जाता है, जिसकी एक्सपायरी सात दो हज़ार बाईस तक की है। तो सात दो हज़ार बाईस तक इस ऑइंटमेंट को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ डायरेक्शन फॉर यूज़ में है, सिंपल मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी किसी को इसको अप्लाई करना होता है तो आपका जो अफेक्टेड एरिया है, जैसा कि हमने वीडियो में बात की, वहाँ पर आप इसको अप्लाई करके धीरे-धीरे रब करें या फिर इसको लगा कर छोड़ दें। तो गाइज़ ये जो ऑइंटमेंट है वो अपना वर्क करना स्टार्ट कर देगा और आपकी जो समस्या है वो जल्दी-जल्दी क्योर हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है कि thrombophob ointment की जानकारी आपको पसंद आएगी, वीडियो आपको अच्छा जरूर लगेगा। और गाइस वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने चैनल UNIQUE MEDICINE को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के अपडेट मिलते रहें। दोस्तों इसके साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आपसे मिलेंगे एक नई मेडिसिन के साथ, नई जानकारी के साथ। दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।